Hello students, welcome to my first video lecture. My topic is evolution of horse, covers the syllabus of BSc second year, paper second, unit third. Myself SWAPNA MISHRA, Assistant Professor Zoology, Government Jajwalyadev Naveen Girls College, Janjgir CG. जैसा कि आप डायग्राम में देख रहे हैं, तो आज हम इसी की स्टडी करेंगे कि इवोल्यूशन ऑफ Horse, घोड़े का विकास इओहिप्पस से ओलिगोहिप्पस, मेरिकिप्पस, प्लियोहिप्पस और मॉडर्न Horse में किस तरह से हुआ। Main objective of my lecture is, इस लेक्चर के अंत तक स्टूडेंट्स कुछ क्वेश्चन का आंसर्स देने में सक्षम हो सकें, जैसे कि पेडिग्री ऑफ Horse को डिस्क्राइब कर सकें, घोड़े के विकास में वातावरण परिवर्तन की भूमिका समझ सकें, घोड़े के विकास के समय होने वाले प्रोग्रेसिव और रिट्रोग्रेसिव चेंजेस को समझ सकें। इस लेक्चर में हमने इन पॉइंट्स को डील किया है: introduction, historical background, different stages of horse evolution, evolutionary trends, evolutional environmental cause for evolutionary trend in horse, conclusion, reference. अब किसी भी जाति के विकास की अवस्था में घोड़े का विकास बहुत ज़्यादा महत्व रखता है, क्योंकि घोड़े के बहुत सारे फॉसिल्स मिले हैं और मिलियन ऑफ ईयर में उनमें बहुत चेंजेस आए हैं। ये फॉसिल्स बहुत से जेनेरा और स्पीसीज में क्लासिफाइड हुए हैं। घोड़े का विकास नॉर्थ अमेरिका से स्टार्ट हुआ और वहाँ से यह एनिमल एशिया, अफ्रीका और यूरोप बहुत बार डिस्पर्स हुए हैं। घोड़े के विकास में ट्रायल एंड एरर प्रक्रिया पर निर्भर करती है। घोड़े का विकास एक सीधी कंटिन्यूअस लाइन पर न होकर बहुत सी ब्रांचेस में बटा हुआ है। बहुत सी स्पीसीज आई और एक्सटिंक्ट हो गई। सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट पर बेस्ड वही स्पीसीज सर्वाइव कर सकी जिनमें बदलते वातावरण के साथ बदलाव आते गए। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, सबसे पहला ओल्ड वर्ल्ड इक्विड फॉसिल 1820 में जिप्सम क्वेरी पेरिस में मिला, जिसे जॉर्ज क्वेरी ने आइडेंटिफाई किया। 1870 में नॉर्थ अमेरिका से मिले फॉसिल का डिस्क्रिप्शन ओ सी मार्श के द्वारा किया गया। घोड़े के फॉसिल का सीक्वेंशियल डिस्क्रिप्शन टी एच हक्सले ने किया।
अब what is evolution? Evolution is change in the heritable characteristic of biological population over successive generation. The gradual process of change and development of something is called evolution. परिवर्तन एवं विकास की क्रमिक प्रक्रिया ही इवोल्यूशन है। हम जानते हैं कि रिप्रोडक्शन जब होता है तो पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में कैरेक्टरिस्टिक जीन के एक्सप्रेशन के थ्रू आते हैं, तो वही एक्सप्रेशन जो है वो इवोल्यूशन है, change in heritable characteristic. Heritable characteristic में जो एक सक्सेसिव जनरेशन में चेंज आता है वही इवोल्यूशन कहलाता है। The development of animal over many thousand of year from simple earlier form to move advance one is called evolution. अब इस चार्ट में हम देखेंगे, सबसे पहले इसके बारे में एक चीज़ जानना है, ओरिजिन ऑफ अर्थ, पृथ्वी की उत्पत्ति। पृथ्वी की उत्पत्ति हुई है 4.6 बिलियन ईयर एगो। इस पूरे काल को जियोलॉजिकल टाइम स्केल में बांटा गया। तो सबसे पहले एजोइक एरा, जिसमें नो लाइफ, वो पृथ्वी पर कोई भी जीवन नहीं था। Archaeozoic era, Palaeozoic era, Mesozoic era और सीनोजोइक एरा। घोड़े का विकास सीनोजोइक एरा में हुआ है, इसको एज ऑफ मैमल भी कहते हैं। हर एरा को पीरियड में बांटा गया है और पीरियड को एपोच में बांटा गया है। तो घोड़े का विकास सीनोजोइक एरा में हुआ है, टर्शरी और क्वाटरनरी पीरियड में, और लाइन से Eocene, Oligocene, Miocene, Pliocene, Pleistocene epoch में हुआ है। अब इस डायग्राम में, इस चार्ट में आप देख सकते हैं कि इओसिन जो एपोच है उसमें हाइरेकोथीरियम सबसे ओल्डेस्ट फॉसिल मिला था। उसके बाद मीजोहिप्पस, मायोहिप्पस, मैरिकिप्पस, प्लियोहिप्पस और एक्वस मॉडर्न Horse जो कि प्लीस्टोसीन एपोच में और ये रिसेंट में यही मॉडर्न Horse है। इसमें इस चार्ट में आप देख सकते हैं कि कोई एक कंटिन्यू लाइन न हो करके बहुत सारी ब्रांचेस में है। इसमें जो रेड कलर से बने हुए हैं वो सारे वो फॉसिल्स हैं जो कि आगे कंटिन्यू करते करते इक्वस उसी से ही घोड़े का, मॉडर्न घोड़े का विकास हुआ है। और जो ब्लैक कलर की हैं वो सारी लाइंस एक्सटिंक्ट होते गए। मतलब घोड़े तो बहुत तरह के हुए थे, परंतु जिन्होंने सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट रूल को फॉलो नहीं किया वो सब एक्सटिंक्ट होते गए। और जो अपने वातावरण, बदलते वातावरण में सर्वाइव कर सके वही आगे बच सके और मॉडर्न Horse बन सका। अब सबसे पहला घोड़ा है इयोहिप्पस हाइरेकोथीरियम।
इओसिन एपोच में 55 से 33.9 मिलियन ईयर एगो इस घोड़े का विकास हुआ। इसे इयोहिप्पस नाम मार्श ने दिया और इसको हायरेकोथीरियम नाम रिचर्ड ओनर ने दिया। इसकी लंबाई लगभग 30 सेंटीमीटर और ये फॉक्स की तरह दिखाई देता था। ये नॉर्थ अमेरिका और यूरोप में इसके फॉसिल पाए गए। इसके फ्रंट फीट में फोर टोज थे, चार टो थे, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा। इसके हिंड फीट में तीन टो उपस्थित थे और हिंड फीट फ्रंट फीट से ज़्यादा लंबी थी। घोड़े में लंबी टेल उपस्थित थी। ध्यान रखिएगा, ये पुराना फॉसिल है, आज के घोड़े में लंबी टेल नहीं होती, ये लंबी टेल उपस्थित थी। उसके बाद इनके पैरों में जो बोन्स थी वो सेपरेट बोन्स थी, इजीली फ्लेक्सिबल थी और आसानी से रोटेट करती थी। इनका डेंटल फार्मूला 3134। अब आप ये जानते हैं कि डेंटल फार्मूला में जो पहला रहता है वो इंसाइजर टीथ, दूसरा कैनाइन टीथ, तीसरा प्रीमोलर और चौथा मोलर। मतलब इसमें तीन इंसाइजर थे, एक कैनाइन था, तीन प्रीमोलर थे और चार मोलर थे। Small incisor and cheek teeth, low crown था। इसका मतलब ये है कि जो एनिमल है वो ब्राउज़र था। ब्राउज़र और ग्रेजर में आप जानते होंगे कि ब्राउज़र का मतलब होता है कि वो पत्तियाँ खाता था और ब्रांचेस, पेड़ों की हल्की फुल्की ब्रांचेस खाता था। तो ये है पहला इयोहिप्पस हायरेकोथीरियम। अब आप इस डायग्राम से देख सकते हैं कि जो इसका फोर फीट है, इसमें चार टो है, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा। तीसरा टो लंबा है, बड़ा है और दूसरा, चौथा और पांचवा छोटा है। डाउन Horse कहलाता था हायरेकोथीरियम। उसके बाद आया ओरोहिप्पस। ओरोहिप्पस साइज में बड़ा था। First premolar smaller and the last developed into normal one. इसमें जो रिज थी वो हायर हो गई थी। ओरोहिप्पस में जो भी उसके दांतों में चेंजेस आए उसका ये समझ में आ रहा था कि ज़्यादा फाइब्रस फूड खाने के लिए कैपेबल है। अगला आया मीजोहिप्पस मिडिल Horse. 33.9 to 23 million year ago Oligocene epoch में इसका इवॉल्व हुआ। इसकी हाइट 60 सेंटीमीटर, जो भेड़ के समान दिखाई देता था।
इसका बैक स्ट्रेट था, इसका हेड, नेक, नोज लंबा हो गया था। इसके फ्रंट और बैक लेग में तीन टो थे और बाकी जो टो थे वो रूमिनेंट हो गए थे। इसका जो बीच का टो था वो स्ट्रॉन्गर हो गया था और अब शरीर का पूरा भार बीच का टो उठा रहा था। इसका जो लेग था वो तेजी से दौड़ने के लिए एडेप्ट हो चुका था। जब नॉर्थ अमेरिका में क्लाइमेट में चेंज आया तो फॉरेस्ट जो है ग्रासलैंड में रिप्लेस हो गए, तो घोड़े के फीडिंग बिहेवियर में भी चेंजेस आए। जो दांत थे वो हार्डर हो गए ताकि वो ग्रास आसानी से खा सकें। Last premolar became the same shape molar के समान, इसलिए उसको स्क्वायर्ड मोलरीफॉर्म टीथ कहा गया, जो क्रशिंग और ग्राइंडिंग करने के काम आते थे। अब ये आप डायग्राम से देख सकते हैं, फिफ्थ टो ऊपर आ चुका है, सेकंड और फोर्थ हल्का है और थर्ड टो जो है वो नीचे जा, जा चुका है और वो स्ट्रॉन्ग है। इसके जो दांत हैं वो थोड़ा स्ट्रॉन्गर हो चुके हैं और मोलरीफॉर्म टीथ दिखाई दे रहे हैं। नेक्स्ट है Miohippus. 23 to 5.3 million year ago Oligocene epoch में मायोहिप्पस इवॉल्व हुआ। बड़ा साइज का था, उसकी नेक गर्दन लंबी थी। इसके जो मोलर टीथ थे उसमें एक्स्ट्रा रिच था। ये बताते हैं कि मोर फाइब्रस डाइट खाने के लिए एडेप्टेड हैं। अब मायोहिप्पस के बाद तीन लाइंस हुई। सबसे पहला हुआ थ्री टोड ब्राउजर, दूसरा हुआ स्मॉल पिग्मी हॉर्स जो तुरंत मर गया, तीसरा हुआ ग्रास ईटिंग हॉर्स, इसी से ही मॉडर्न घोड़े का विकास हुआ। अब ये आप देख सकते हैं मायोहिप्पस को, थर्ड टो नीचे तक है, फोर्थ और सेकंड कम है, फिफ्थ रूमिनेंट है। अगला आया Merychippus ruminant horse. 16.4 to 5.3 million year ago Miocene epoch में ये आया। स्मॉल पोनी के समान दिखाई देता था। इसकी हाइट 100 सेंटीमीटर थी। इसके फोर लिम्ब में तीन थर्ड डिजिट, मतलब एक ही डिजिट था थर्ड डिजिट, और दो डिजिट स्प्लिंट डिजिट के रूप में थे। अब ये स्प्लिंट बोन क्या होता है? बोन जो कि नॉन फंक्शनल होते हैं, पर इनका फंक्शन क्या था कि वो उसको सपोर्ट कर रहे थे। वेल डेवलप्ड हूफ, जो थर्ड डिजिट था उसमें वेल डेवलप्ड हूफ प्रेजेंट थे। हिंड लिम्ब में भी थर्ड डिजिट था। जो दांत थे वो चौड़े थे और मोलर थे। क्राउन ज़्यादा था, सीमेंट की लेयर ज़्यादा थी, तो ये ग्राइंडिंग करने का काम करते थे। इसमें से भी three line of species arise हुई।
फोर लिम्ब में थर्ड, अब फोर्थ और सेकंड को देखिए, ये स्प्लिंट बोन के रूप में आ गए हैं। ये फोर लिम्ब में थर्ड में हूफ अच्छे से डेवलप हो गया है। उसके बाद आए प्लियोहिप्पस, अ ट्रू इक्विन कहलाए। 5.3 से 2.6 मिलियन ईयर एगो प्लियोसिन एपोच में आए। मॉडर्न पॉनी के समान दिखाई देते थे। 120 सेंटीमीटर इनकी हाइट थी। इनकी गर्दन लंबी और स्ट्रॉन्ग थी। इसके फोर लिम्ब में सिर्फ एक डिजिट था, थर्ड डिजिट जो कि इलोंगेटेड था। हिंड लिम्ब में भी सिर्फ एक डिजिट था। इसके दांत लंबे थे, हिप्सोडोंट मोलर टीथ थे, स्ट्रॉन्गली कर्व्ड थे। प्लियोहिप्पस में मेन यही है, मोलर जो टीथ थे वो स्ट्रॉन्गली कर्व्ड थे। इसकी feeding habit more grazing than browsing, क्योंकि ब्राउजिंग से वो ग्रेजिंग की ओर बढ़ चुके थे। अब ये डायग्राम देखिए, इसके दांतों के संरचना में परिवर्तन आसानी से दिखाई दे रहा है और ये सेक-, सेकेंड और फोर्थ स्प्लिंट बोन के रूप में आ गए हैं और थर्ड में हूफ बहुत ही अच्छी तरह से डेवलप हो चुका है। उसके बाद आए Dinohippus. A succession of different species gradually resembling Equus more and more has been found. Strong molar teeth, leg and skull. Monodactyly evolved twice, one in Pliohippus and once in Dinohippus. Dinohippus को इक्वस के और करीब का माना गया है प्लियोहिप्पस की तुलना में, क्योंकि प्लियोहिप्पस में जो उसके मोलर थे वो कर्व थे, जबकि आज के घोड़े में मोलर कर्व नहीं है। अब Equus modern horse, Pleistocene epoch में इक्वस आए 4 से 0.4 मिलियन ईयर एगो, 150 सेंटीमीटर इसकी हाइट थी। फोर लिम्ब, एक complete toe which support body weight. Hind limb में भी 8 कंप्लीट टो था। इसके दांत स्ट्रॉन्गर थे, लॉन्ग हिप्सोडोंट चीक टीथ। इनके दांतों में इनेमल था, रिजिड, वेल सूटेड ग्रेजिंग के लिए बहुत ज़्यादा डेवलप्ड थे इक्वस के। ये इक्वस का आप देख रहे हैं सेकेंड और फोर्थ रूमिनेंट है जो स्प्लिट बोन है और थर्ड में हूफ। अब इस चार्ट से आप अच्छी तरह से समझ सकते हैं, इओसिन एपोच में इयोहिप्पस आया जिसमें two third fourth fifth bones हैं, टोज हैं। ओलिगोसीन मीजोहिप्पस आया, two third fourth fifth ruminant हो गया। मायोसिन में मायोहिप्पस आया, 2 3 4 5 रूमिनेंट। फिर मायोसिन 155 मेरिकिप्पस आया, two three four five, Pliocene में प्लियोहिप्पस, प्लीस्टोसीन में इक्वस। अब इक्वस और इओसीन में अंतर ये है कि इक्वस में सेकेंड और फोर्थ स्प्लिट बोन के रूप में है, सिर्फ थर्ड है। अब इसमें हम इसके दांतों की भी संरचना में चेंज देख रहे हैं, इसके स्कल की भी संरचना में चेंज देख रहे हैं कि स्कल का साइज बढ़ते जा रहा है। अब सिस्टमैटिक पोजीशन क्या है? किंगडम एनिमेलिया में आता है, sub kingdom Vertebrata, phylum Chordata, class Mammalia, order Perissodactyla, family Equidae, genus Equus, species E ferus, sub species E ferus caballus. Evolutionary trend. अब क्या-क्या इवोल्यूशनरी ट्रेंड हुए हैं जो घोड़े का विकास जिससे हुआ? तो an evolutionary trend can be either directional change within a single lineage और पैरेलल चेंज अक्रॉस लीनिएज। या तो ये दिशात्मक होते हैं या पैरेलल चेंज। अब continuous change of the character is called evolutionary lineage. Several lineage undergoing the same sort of change. और हम ये अच्छे तरह से जानते हैं कि घोड़े में जो विकास हुआ है वो ब्रांच्ड हुआ है, लीनियर नहीं हुआ है। टाइप्स ऑफ इवोल्यूशनरी ट्रेंड्स, दो तरह के ट्रेंड्स होते हैं, प्रोग्रेसिव ट्रेंड्स और रेट्रोग्रेसिव ट्रेंड्स। प्रोग्रेसिव ट्रेंड्स का मतलब होता है कि जब भी टिश्यूज बढ़ते हैं या फिर अंगों की संख्या में वृद्धि होती है तो उसको प्रोग्रेसिव ट्रेंड्स कहा जाता है। जैसे कि घोड़े के विकास में हमने देखा है आकार में बड़ा हो रहा है, पैर की लंबाई बढ़ रही है, ब्रेन की कॉम्प्लेक्सिटी और साइज बढ़ रहा है, दांतों में हाई क्राउंड हो रहे हैं जो कि ग्रेजिंग के लिए महत्वपूर्ण है, नूजल्स मतलब जो उसके नथुने हैं वो बढ़ रहे हैं, इंक्रीज नंबर ऑफ कस्प्स। ये सारी चीज़ें इनकी प्रोग्रेसिव ट्रेंड में आती हैं, मतलब इनके शरीर के अंगों में जो पॉजिटिव परिवर्तन हुए वो। उसके बाद आता है रेट्रोग्रेसिव ट्रेंड्स, मतलब जब अंगों की संख्या में कमी होती है या ऊतक में कमी होती है, जैसे कि reduction in number of hoofs. हमने देखा कि सिर्फ थर्ड जो टो है उसी में ही हूफ बचा है, तो ये है reduction in number of hoof. Loss of foot pad, उसके फुट पैड में कमी आ गई है। उसके बाद जो उसकी लोअर लेग थी, जो इंडिपेंडेंट बोन्स थी, वो फ्यूज हो गई, मतलब उसकी संख्या में कमी आई है। तो ये सब है रेट्रोग्रेसिव ट्रेंड्स। तो अब इयोहिप्पस से इक्वस आते आते उनके पैरों में, उनके टोज में क्या परिवर्तन हुए, उनके दांत में और स्कल में क्या परिवर्तन हुए, ये एक बार प्रकाश डालेंगे, देखेंगे।
Toe show reduction in number four to one, पहले चार था, धीरे धीरे वन हो गया। थर्ड टो जो था वो लंबा हो गया, स्ट्रॉन्गर हो गया। दूसरा और चौथा स्प्लिट बोन के रूप में पैरों को, जॉइंट बोन को सपोर्ट कर रहा है। Metatarsal and toe bone grow together into single bone. हमने अभी देखा कि पैरों की हड्डियों की संख्या में कमी आई, तो इनकी संख्या में कमी आई, वो मोटे और लॉन्गर हो गए। Cushion under the foot are replaced by hoof. Cushion हट करके हूफ बन गया और सिर्फ एक हूफ बच गया। लेग बिकम लेस निम्बल और अंत में सिर्फ थर्ड जो टो है वही बच गया और उसमें एक हूफ। अब स्कल, स्कल बड़ा लंबा हो गया, स्लिमर हो गया एंड लोअर, लोअर जो स्ट्रॉन्गर हो गए। Eye moves to more posterior position, lengthening of diastema can be observe. अब डायस्टीमा भी दिखाई देने लगा स्कल में। दांत में क्या परिवर्तन हुए? Original browsing molar gradually turn by grazer molar have cusp and cement. अब हम जब शुरुआत देखे थे तब हमको ये पता था कि पहले वो ब्राउज़र थे, उसके बाद धीरे धीरे ग्रेजर। तो जैसे जैसे इनमें एडेप्टेशन के लिए इनके दांतों में भी परिवर्तन हुआ, पहले वो ब्राउजिंग हैबिट के थे, फिर ग्रेजिंग हैबिट के कारण उनके दांतों में चेंज आया। इंसाइजर लंबे हो गए, कैनाइन लगभग डिसअपियर हो गए या श्रिंक हो गए। इनका डेंटल फॉर्मूला आ गया थ्री ज़ीरो थ्री और थ्री, मतलब इंसाइजर तीन, कैनाइन ज़ीरो या एक, प्री मोलर तीन या चार और मोलर तीन। अब environmental cause for evolutionary trend in horse, कौन कौन से वातावरण के कारक हैं जो कि घोड़े के परिवर्तन में सहायक हुए? सबसे पहले सिनोजोइक एरा में क्लाइमेट कंडीशन चेंज हुई तो जंगल जो है वो ग्रासलैंड से रिप्लेस हो गए। ज़्यादा स्पीड से अपने भागने के लिए उनको पैरों की आवश्यकता हुई, स्ट्रॉन्ग टी लेग की आवश्यकता हुई। Elongated muzzles to reach grass, high crown teeth are help in protection from silica present in grass. क्योंकि घास खाने में वो सक्षम थे और घास में सिलिका उपस्थित रहता है और वो सिलिका इनेमल, दांत के इनेमल को इरोड कर रहा था, इसीलिए हाई क्राउन की आवश्यकता हुई। ये आप ये डायग्राम में देख सकते हैं, Eocene, Oligocene, Miocene, Pliocene, Pleistocene में इयोहिप्पस, मीजोहिप्पस, मेरिकिप्पस, प्लियोहिप्पस और इक्वस Horse किस तरह उनके साइज में विकास हो रहा है और इनके पैरों की बनावट में कैसे कैसे चेंजेस आ रहे हैं, इनके दांतों की बनावट में कैसे चेंजेस आ रहे हैं, ये अपने को इस चार्ट से दिखाई दे रहा है।
अब in 50 million of its evolution horse became more and more specialized. It lost general character. Mammal के जनरल कैरेक्टर्स जैसे कि लिम्ब में 5 टोज होते हैं, फुट में, ये सब वो कैरेक्टर हट गए। दांत इंसाइजर, कैनाइन, मोलर टीथ, इनकी तुलना में इनमें कैनाइन नहीं रह गया। Specialization did not go in straight line. Main चीज़ यही है कि स्ट्रेट लाइन में स्पेशलाइजेशन नहीं हुआ। रिचली ब्रांच्ड एंटिटी, पूरे पेडिग्री ऑफ Horse में ब्रांचिंग बहुत ज़्यादा है और जो स्पीसीज अपने को एडेप्ट कर सकी वही आगे बढ़ी। जिससे भी हमने रेफरेंसेस लिया है उस रेफरेंस को हमने मेंशन किया है। Thanks for your attention. SWAPNA MISHRA, Assistant Professor, Government Jajwalyadev Naveen Girls College, Janjgir, CG. Thank you.